हलो फ्रेंड्स, वेरी वेरी गुड वर्निंग, स्वागत है आप सभी को स्टर्ड निकेतन के करेंट अफेयर कारिकरम में, आज हम करेंगे 22 अक्टूबर 2019 के बेस्ट करेंट अफेयर, तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, वीडियो के अंत में मैं जो सवाल पूछत में दो दिवसiye युद्ध भ्यास सुरू किया है, तो ये युद्ध भ्यास हुआ है जिर राजस्थान के जैसल मेर में, शुद्स रहरा के फोटो देखिए, राजस्थान के जैसल मेर में सुदस्रं स्वा नि ने मैं इंग्रेज जैसल मेर में दो दिवसीय युद्यव्यास शुरू किया है। इस पुस्तक का भी मोचन किया है। इसके राइटर है जो टाटा संस के जो चेर्मेन है एन चंदर सेखर अध्यक्ष हैं और इन्होंने ही ये किताब लिखा है रूपा पुर्सोतनमन के सहता से ठीक है और इसके पहली कोपी रतन टाटा को दिया गया। बिते दिनों किसने लदाक में करनल चेवांग रिन चेन सेतु का उधगाटन किया है। तो ये कि ये हैं रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग जी ने इस सेतु का उधगाटन किया है लदाक में। इस पूल का निर्वान 14,650 फीट के उचाई पर BRO द्वारा किया गया है ठीक है और इसका नाम करनल चेवांग रिन चेन के नाम पर रखा गया था जो भारतिय सेना के ओफिसर थे जिनको 1922 ने महाविर चक्र दिया गया था। बिस्व सांखी की दिवस के रूप में कब मनाया गया है तो ये 20 अक्टूबर को मनाया गया जी बिस्व सांखी की दिवस ठीक है इस रिलेटेड एक आप फोटो देखेंगे और इस बार का बिस्वा था बेटर डेटा बेटर लाइप्स ठीक है बहुत अच्छा बिस्वा है ASEAN Track Cycling Championship में कौन सा पदक जीता है तो ये पदक जीते हैं जी सोन्ड पदक ठीक है इनके अलाबा James Singh ने कास पदक जीता है दक्षिन कोरियागरा धाने सियोल है और यहां के जो करंसी चलता है कोरियाई वान चलता है बिति दिनों किसने पुर्व अटावनी जर्रल के पारा सरन को सरवाधीक परतिस्ठित बरिष्ट नागरिक प्रुसकार परदान किया है तो ये दिये हैं M.Bank N.I.2 हमारे देश के उपराश्पती ठीक है और ये एक्चुली ASE Care इंडिया दोरा दिया जाता है इनको परा सरन जी को 2003 में पदम भूसन और 2011 में पदम भीभूसन से सम्मानित किया जा चुका है बिते दिनों किस देश को इंटरनेशनल टेरर फाइनेंसियल वाच डॉग FATF की ग्रे लिस्ट से हटा दिया गया है तो ये सिरलंका है और सिरलंका को ग्रे लिस्ट से हटा दिया गया है FATF का पूरा नाम Financial Action Task Force है मुख्याले इसका पेरिस फ्रांस में है और FATF का स्थापना जुलाई 1989 होई थी बिते दिनों किस ने सुल्तान जोहर कप हौकी टूनामेंट 2019 जीत लिया है तो भारत को हरा करके Great Britain ने जोहर कप 2019 जीता है ये उनकी Life के मतलब आपका सकते है Great Britain के ये तीसरा टूनामेंट था थोड़ावर डीटेल में जानते हैं इसको ये नौमा संसकरन था जिसको 2-1 से जीत लिया इंडिया को हरा करके और Great Britain का ये तीसरा खिताब था सिवा नंद लाकरा पांच गोल करके सिर्स पर रहे और जापान के कोसी कवावे बेस्ट प्लेयर आफ दे टूनामेंट का खिताब जीता वहीं Great Britain के Oliver Piany को गोल कीपर आफ दे टूनामेंट का खिताब दिया गया चलिए आगे बढ़ेंगे बितर दिनों किसे भारतिये बैंक संग IBA का नया चेयर्मेन नियुक्त किया गया है तो ये हैं रजनीस कुमार आप इनसे परजित होंगे ये SBI के चेयर्मेन भी है और इन्होंने सुनील मेहता का स्थान लिया जो की पंजाब नेसनल बैंक के MD और CEO थे IDBI बैंक के MD और CEO राकेश कुमार जो है माननी ये मतलब ये IBA का सचीब बनेगे और IBA के CEO है BG कनन मुख्याले IBA के है जी मुंबई में आगे बढ़ते हैं बीतर दिनों उपेंदर सिंग रावत को वो किस देश के अगले राजदूत नियूट किया गया है तो ये बने है निकारागुआ गनराजी के अगले राजदूत बनेंगे कौन? उपेंदर सिंग रावत चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल देखेंगे बिते दिनों किस IIT से graduate देवियन साहा ने PM 2.5 नामक एक device बनाया है तो यह IIT खड़कपुट के student है और इन्होंने ही PM 2.5 नामक एक device बनाया है जो की परदूसन कंट्रोल करेगा अब आगे बढ़ेंगे और लेंगे जब आगे 180 के बीदे दिनों क्रिश्टिन लेगाड को किसने नई परमुक के रूप में नेउट किया तो यह किये है जी European Central Bank ECB बोलते हैं इसको ठीक है आपने सही जवाब दिया आगे बढ़ते हैं आज का सवाल लेते हैं भारत और किस दे 2019 अभियास कायोजन विसाखा पत्न में किया जा रहा है तो आप उच्देश का नाम बताईए और मुझे दीजिए इजाजत नमस्कार